IMAGE TRANSFORMATION. Basic operations की बात करेंगे कि बेसिक ऑपरेशन आपके इमेज परफॉर्मेंस में कैसे होते हैं। ये आपकी सेकंड यूनिट है किसकी, आपके DIGITAL IMAGE PROCESSING की, जिसमें कि अपन किस किस की बात करेंगे। बेसिकली यहाँ पे बेसिक इमेज ऑपरेशंस होंगे, यहाँ पे अपन इंटेंसिटी TRANSFORMATION फंक्शंस की बात करेंगे, उसके अलावा अपन स्पेशल फिल्टरिंग की बात करेंगे, उसके अलावा अपन हिस्टोग्राम की बात करेंगे, और ये अपने आगे आगे जो भी अपनी क्लासेज होगी उसमें कवर होंगे। तो अभी जो अपन बात करेंगे वो करेंगे बेसिकली IMAGE TRANSFORMATION. अपने को बेसिक नीड क्यों ही IMAGE TRANSFORMATION की उसकी बात करेंगे, और बेसिकली IMAGE TRANSFORMATION के लिए जो भी अपने पास में एक स्पेशल डोमेन है, बेसिकली अपन किसके रिलेटेड बात कर रहे हैं यहाँ पे, स्पेशल डोमेन से रिलेटेड बात कर रहे हैं, जो अपन ने लास्ट क्लास में की थी कि what is the spatial resolution या फिर स्पेशल डोमेन आपका पर्टिकुलर क्या होता है, उसके ऊपर अपन पहले बात कर चुके हैं। तो अभी जो अभी अपनी बात होगी वो किससे रिलेटेड हो रही है, आपकी जो भी आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो किसमें हो रहा है, आपके पास में जो आपके पास में स्मॉलेस्ट यूनिट है किसी भी पिक्सल्स के लिए, उसके ऊपर जब अपन कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं बेसिकली तो वो किसमें होता है, आपके IMAGE TRANSFORMATION में। और IMAGE TRANSFORMATION का यूज क्यों करते हैं, बेसिकली उसकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए पर्टिकुलर किसी भी इमेज की या पर्टिकुलर किसी भी स्पेशल डोमेन की या किसी भी स्पेशल स्पेसिफाई पिक्सल्स की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए किसका यूज कर रहे हैं अपन, IMAGE TRANSFORMATION का यूज करेंगे बेसिकली। तो बात करते हैं कि what is the IMAGE TRANSFORMATION. A IMAGE TRANSFORMATION can be applied to an image to convert it from one domain to another domain. अब पर्टिकुलर क्या होता है, आपको पर्टिकुलर कोई भी एक इमेज है एक डोमेन में है, एक डोमेन किसमें है, अगर इनकेस मैं बात करता हूँ अगर वो आपकी इमेज है कोई भी, वो कौन से डोमेन में है, अगर मेरे पास में टाइम डोमेन में है और मैं उसको किसमें कन्वर्ट कर रहा हूँ, फ्रीक्वेंसी डोमेन में उसको मैंने क्या कर दिया, उसको कन्वर्ट कर दिया, तो ये किसमें आएगा आपके पास में, IMAGE TRANSFORMATION में आपका कवर होता है। बेसिकली जब हम किसी इमेज को किसी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो वो क्या हो गया आपका IMAGE TRANSFORMATION हो गया। अब, अब IMAGE TRANSFORMATION बेसिकली करते क्या है, करते क्यों है कि why we do IMAGE TRANSFORMATION, अपन को इसकी रिक्वायरमेंट क्यों हुई। तो बेसिकली जो IMAGE TRANSFORMATION होती है वो क्यों करते हैं कि इमेज के एनालिसिस या इमेज को टोटल इंफॉर्मेशन हम लोग कलेक्ट कर सकें, उसके लिए क्या करते हैं बेसिकली डिटेल्स इंफॉर्मेशन पता करने के लिए अपन क्या करते हैं, IMAGE TRANSFORMATION करते हैं। कोई इमेज का पर्टिकुलर कोई इमेज है टाइम डोमेन में है तो उसे अपन फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट कर देंगे, उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके उसके बाद में क्या कर सकते हैं अपन उसमें, जैसे ही अपन ने कुछ क्या किया पर्टिकुलर टाइम डोमेन में थी, अब टाइम डोमेन पे अपन क्या कर नहीं कर सकते कुछ, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन के कुछ जो भी अपने डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन हैं वो अपन उसके ऊपर इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो उसके लिए सबसे पहले किसमें कन्वर्ट किया अपन ने, फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट किया। अब फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट करने के बाद में अपन क्या कर सकते हैं, पर्टिकुलर जो भी अपने पास में इमेज है उस पर अपन डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कौन से इनहेंसमेंट कर सकते हैं अपन, सेगमेंटेशन कर सकते हैं, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं पर्टिकुलर किसी भी इमेज के ऊपर।
और आपके पास में जो पर्टिकुलर आपका ट्रांसफॉर्मेशन है, transformation is basically a mathematical tool है आपका। कैसा टूल है आपका? मैथमेटिकल टूल है आपका। कौन सा आपका? Transformation, which allow us to move from one domain to another domain. Image transformation are useful for computation of convolution and correlation basically कि आपके पास में पर्टिकुलर कोई भी इमेज है, पर्टिकुलर मेरे पास में कोई एक ऑब्जेक्ट है, वो अपन आगे बात करेंगे। जैसे अपने पास में कोई ऑब्जेक्ट है, उसकी मुझे कोई इमेज कैप्चर करनी है और पर्टिकुलर उसको मुझे स्पेसिफाई उसका जो आइडेंटिटी है उसके लिए पर्टिकुलर जो भी मेरे पास में ऑब्जेक्ट है उसका जो पॉइंट है उसके लिए मुझे क्या करना है कि पर्टिकुलर इमेज वहाँ पे कैप्चर करनी है, या उस पिक्सल्स की जो पर्टिकुलर इमेज में जो पॉइंट है आपका उस पॉइंट से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन गैदर करनी है, तो वो किसके थ्रू आप गैदर कर सकते हो या इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो, वो उसके लिए अपन को कौन क्या यूज करते हैं बेसिकली अपन ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन यूज करते हैं। अब all transformation will not given in frequency domain. आपके पास जितने भी नंबर ऑफ इमेजेस होते हैं वो किसमें नहीं होती है अपने पास में, फ्रीक्वेंसी डोमेन में नहीं होती है, टाइम डोमेन में भी होती है आपके पास में, या स्पेशियल डोमेन में भी होती है। तो उसके लिए सबसे पहले उसको किसमें कन्वर्ट करते हैं अपन, फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट करते हैं, और उसके बाद में क्या करते हैं उसके ऊपर अपन डिफरेंट डिफरेंट ट्रांसफॉर्मेशन यूज करते हैं। जैसे कौन से यूज कर सकते हैं अपन, फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन यूज कर सकते हैं, डीसीटी, आप वेवलेट ट्रांसफॉर्मेशन यूज कर सकते हो, या फिर अपन कोई भी फ्रीक्वेंसी ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके क्या कर सकते हैं, पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के पर्टिकुलर पॉइंट के या पिक्सल्स के भी पर्टिकुलर एलिमेंट की क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन अपन गैदर कर सकते हैं, या फिर उसको क्या कर सकते हैं अपन इनहेंस कर सकते हैं, या फिर उसको सेगमेंट कर सकते हैं, या फिर कोई भी दूसरा फंडामेंटल ऑपरेशन आप अपने अप, उसके ऊपर परफॉर्म कर सकते हैं। तो आपका ट्रांसफॉर्मेशन एक मैथमेटिकल इक्वेशंस अपन परफॉर्म करते हैं बेसिकली किसमें, आपके ट्रांसफॉर्मेशन में। अगर मैं इसमें और आपको बात करूं तो आपके बेसिकली क्या होता है आपके पास में, image transformation is represent of a two D signal. आपका इमेज रिप्रेजेंटेशन कैसा होता है, अपने बात की थी, एक्स एंड वाई आपका एक प्लेन होता है बेसिकली, आपका जो प्लेन है बेसिकली उसमें क्या होता है आपके टू डी सिग्नल्स होते हैं। Image signal holds two D visual information. Image के जो भी सिग्नल्स होते हैं वो कौन सी इंफॉर्मेशन करते हैं, टू डायमेंशनल इंफॉर्मेशन आपकी विजुअल होती है आपको। The efficient representation of visual information lies at the foundation of many images process task with include image filtering, image compression and features extracting. Particular अपने पास में जो भी आपका ट्रांसफॉर्मेशन है वो आपको किसको फुलफिल करता है, मैथमेटिकल इक्वेशन है, डोमेन कन्वर्ट कर रहे हो उसके साथ में आप क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टास्क भी परफॉर्म कर सकते हो किसी भी इमेज के ऊपर। कौन सी आपके इमेज फिल्टर कर सकते हो, इमेज कंप्रेशन कर सकते हो आप, और कोई भी पर्टिकुलर इमेज है उसका पर्टिकुलर आपके पास में किसी भी पिक्सल्स के लिए क्या करनी है आपको, इसको फीचर्स आप उसके एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। इफिशियंसी ऑफ रिप्रेजेंटेशन आप कर सकते हो किसी भी पिक्चर के लिए, किसी भी पॉइंट के लिए। द अब इफिशियंसी ऑफ द रिप्रेजेंटेशन क्या होती है basically, the ability to Capture significant information of an image in small description. कि पर्टिकुलर मेरे पास में कोई भी पॉइंट है कि पर्टिकुलर आपका जो भी आपके पास में पिक्सल है, पिक्सल्स की जो स्पेशल डोमेन स्पेशल आपका रेजुलेशन है उसमें पर्टिकुलर डोमेन का कलर क्या है आपका, पर्टिकुलर उसका कलर के साथ में उसकी डेंसिटी क्या है, उसकी उसकी आपके पास में ब्राइटनेस कितनी है, आपका सेचुरेशन क्या है आपका, उसका कलर कौन सा है आपके पास में, और आपका पिक्सल क्या है, डॉट पर इंचेस क्या है, वो सब इन्फॉर्मेशन आप स्मॉल टाइप में आप क्या कर सकते हो, उसको आप डिस्क्रिप्ट कर सकते हो। उसके लिए किसका यूज करते हैं आप, इफिशियंसी ऑफ रिप्रेजेंटेशन का यूज करते हैं। Transformation is the basically a mathematical tool है which allows the move from one domain to another domain, generally time domain या spatial domain to frequency domain में क्या करते हैं बेसिकली अपन इसको कन्वर्ट करते हैं। अपने किसमें अपन किसकी बात कर रहे थे, अपन नीड ऑफ ट्रांसलेशन की बात कर रहे थे, किसमें अपने IMAGE PROCESSING में अपन ने अभी तक बात की। अब ये क्या है basically transformation is a function, mathematical function है आपका, a function that maps one set to another set after performing some operations. अब पर्टिकुलर मेरे पास में क्या थी एक, ये एक इमेज अपन ने, ये पर्टिकुलर मेरे पास में एक इमेज है, कौन से वाली, ये इमेज है, ये इमेज अपन ने कैप्चर की है। कैप्चर करने के बाद में क्या किया, डिजिटल इमेजिंग प्रोसेस सिस्टम के थ्रू, डीआईपी प्रोसेसिंग के सिस्टम के थ्रू अपन ने क्या किया, पर्टिकुलर अपने को किस पे फोकस करना है, केवल वाटर ड्रॉप पे अपने को क्या करना है, फोकस करना है। तो अपन ने क्या किया, उसको इमेज को ट्रांसफॉर्मेशन किया और अपन ने क्या उसको इमेज को फिल्टर किया, इनहांस किया या फिर क्या किया, कंप्रेस किया या फिर मॉडिफाई किया, और उसके बाद में अपन ने किस पे फोकस किया, केवल उस वाटर ड्रॉप के ऊपर। तो ये बेसिक आपका किस में होता है, बेसिकली आपका this is the image transformation. Now function applied inside the digital system that process an image and convert it, convert it into output can be called as transformation function, as it shows transformation or relation that how a image one is converted to image two। अपने पास में ये फर्स्ट कोई भी इमेज थी, इसको किस में कन्वर्ट कर दिया आपने, इमेज टू में, इसको पर्टिकुलर इमेज को अपने कन्वर्ट कर दिया। तो ये जो इनका रिलेशन है वो भी कौन आपका एक्सप्लेन करता है, वो आपका ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इमेज या ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन आपका क्या करता है, उसको आपको एक्सप्लेन करता है पर्टिकुलर किसी भी इमेज के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। अब बात अपन ने इसमें बात की है कि आपके किसका यूज करते हैं बेसिकली इसमें अपन एक अपना जो इमेज का बेसिक इंट्रोडक्शन है अपन सबसे पहले उसमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है, टाइम डोमेन को किसमें कन्वर्ट करते हैं अपन, फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट करते हैं। तो इसके लिए कौन सा ट्रांसफॉर्मेशन यूज करते हैं, फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन यूज करते हैं। तो जो फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो एक क्या है आपका मैथमेटिकल मेथड है, वो किसको कन्वर्ट करता है आपके पास में, जो आपके जो आपके पास में कोई भी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है वो किसमें होता है आपके पास में, एम्पलीट्यूड वर्सेस टाइम में जो भी डोमेन है आपको उसमें किसको कन्वर्ट करेगा, वो एम्पलीट्यूड वर्सेस फ्रीक्वेंसी में टाइम डोमेन को किसमें कन्वर्ट कर देता है आपके फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट कर देता है। बेसिकली बेसिकली किसमें करता है मेरे पास में, मेरे पास में कोई भी एक एफ ऑफ टी, मेरे पास में ये क्या है, एक टाइम डोमेन है। इस टाइम डोमेन को आपका फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या करता है basically, it is convert in capital F and omega. ये क्या है आपका फ्रीक्वेंसी डोमेन है आपका, आपका कौन सा एफ ऑफ ओमेगा आपका, और ये कौन सा था आपका टाइम डोमेन है, और ये किसमें आपका कन्वर्ट हो रहा है, ये फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन में आपका कन्वर्ट हो रहा है आपका पर्टिकुलर। आपकी कोई भी एक टाइम डोमेन में कोई इमेज है उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, कोई भी सिग्नल है आपका टाइम डोमेन में और उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया अपन ने, फ्रीक्वेंसी ऑफ ओमेगा आपको उसमें कन्वर्ट कर दिया। तो ये किसके थ्रू हो रहा है आपका पर्टिकुलर फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन में, जो भी आपका इनिशियल सिग्नल मिलेगा वह रहने वाला है, और किसमें आपका टाइम डोमेन में है पर्टिकुलर, और या फिर किसमें आपका स्पेशियल डोमेन में है। और स्पेशियल डोमेन बेसिकली क्या करते हैं कि पर्टिकुलर हर डोमेन पर पिक्सल पर ऑपरेशन परफॉर्म करता है, तब आपका ट्रांसफॉर्मेशन आपका क्या होता है, परफॉर्म होता है। पर्टिकुलर कितने भी आपके जितने नंबर ऑफ पिक्सल्स है आपके इमेज में, उनके पर्टिकुलर आपके पास में पर्टिकुलर पिक्सल, पिक्सल्स के ऊपर, इंडिविजुअल पिक्सल्स के ऊपर आपको ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन परफॉर्म करना होता है। उसके बाद में वो किसमें कन्वर्ट होगा, आपके पास में टाइम डोमेन में है तो पर्टिकुलर पिक्सल्स को आपको किसमें कन्वर्ट करना होगा, फ्रीक्वेंसी डोमेन में आपको कन्वर्ट करना होता है बेसिकली। अपने पास में, मेरे पास में क्या है, कोई भी मेरे पास में ये कोई पिक्सल है। अब यहाँ पे मेरे पास में ये कोई इमेज है, ये मैंने अगर इन केस में बात करता हूँ कि ये मेरे पास में इमेज है, वो कैसी इमेज है, थ्री बाई थ्री की एक इमेज है, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास में क्या है, यहाँ पे कुछ मेरे पास में रोज है और कुछ कॉलम्स है मेरे पास में, और ये कैसे है मेरे पास में three by three total number of nine मेरे पास में क्या है यहाँ पे कॉलम्स, और मेरे पास में नाइन नंबर ऑफ क्या है बेसिकली यहाँ पे मैंने कुछ बॉक्सेज है यहाँ पे आपके पास में पर्टिकुलर स्पेशल डोमेन्स है। अब मेरे पास में पर्टिकुलर ये वाली जो मेरे पास में कोई भी पिक्सल है और इसके बाद में ये इसके नेबरहुड्स है। अब ट्रांसफॉर्मेशन कैसे वर्क करता है इसका, या तो मैं क्या कर सकता हूँ इसका थ्रेशोल्ड कर सकता हूँ, या फिर क्या कर सकता हूँ मैं इसका कंट्रास्ट लेवल इंक्रीज कर सकता हूँ या डिक्रीज कर सकता हूँ, ब्राइटनेस इंक्रीज कर सकता हूँ या फिर डिक्रीज कर सकता हूँ। तो इसके लिए ये कौन सी वैल्यूज को किसके साथ में मास्किंग करता है, ये, ये इसके जो नेबरहुड्स इसके पिक्सल्स है उनके साथ में क्या करेगा, ये मास्किंग करेगा, और उसके बाद में जो वैल्यू उसके लिए सूटेबल होगी उसके अकॉर्डिंग ये क्या करता है, उसको पर्टिकुलर वैल्यू को ये आपको विजिबल करता है। तो ये इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए, पर्टिकुलर पिक्सल की इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए अपन क्या किसका यूज करते हैं, बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन का यूज करते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं कि IMAGE TRANSFORMATION आपका कैसे परफॉर्म होता है। IMAGE TRANSFORMATION बेसिकली क्या है मेरे पास में, आप एक इक्वेशन है आपकी, कैसी आपकी जी आपका X Y equal to T आपका एफ एक्स वाई है बेसिकली। अब आपके पास में अपन बात करते हैं कि इस इक्वेशन में आपका एफ एक्स वाई क्या है, आपके पास में एक इनपुट इमेज है जिसके ऊपर अपने को क्या परफॉर्म करना है, आपके आपको ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन आपको अप्लाई करना है। आपका जी क्या है, आपका आउटपुट इमेज है जो कि किसके बाद में आएगी आपके पास में आपका ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन। आप जैसे इसके ऊपर कुछ भी आप कोई भी इसको मॉडिफाई कर रहे हो, इसको क्या कर रहे हो, इनहांस कर रहे हो या फिर क्या कर रहे हो, उसको पर्टिकुलर इमेज को आप सेगमेंट कर रहे हो या फिर कंप्रेस कर रहे हो, तो ये आपका टी क्या है आपका यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन है। तो आपके पास में ये पर्टिकुलर आपका क्या होगी, आपके पास में आपका जी एक्स वाई आपका क्या होगा पर्टिकुलर, ये आपका पिक्सल होगा, आपका एक्स एंड वाई आपके पास में पर्टिकुलर पिक्सल होगा, उसके ऊपर आपका ये तो आपकी आउटपुट इमेज होगी, और ये कौन सी होगी आपके पास में एफ एक्स वाई क्या है आपकी इनपुट इमेज है, टी क्या है यहाँ पे आपके पास में, T is the transformation function. अब उसके बाद में बात करते हैं Gray Level transformation क्या होता है। Gray Level transformation आपके पास में, Gray Level transformation ही क्या होता है आपके पास में, इंटेंसिटी ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन भी आप इसको बोल सकते हो, या फिर क्या बोल सकते हो इसको मैपिंग ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन भी आप इसी को बोल सकते हो। All images processing techniques focused on grey level transformation as it operates directly on pixels. अपन ने क्या बात की थी अभी तक, जो अपन ने बेसिक ट्रांसफॉर्मेशन की बात की थी कि आपके पास में जो भी ट्रांसफॉर्मेशन का फंक्शन आपका परफॉर्म होगा वो किस पे होगा, पर्टिकुलर पिक्सल्स के ऊपर होगा। The grey level image involves 256 levels. अपन ने बात की थी 2 की पावर 8 की बात की थी या 2 की पावर एन की अपन बात करते हैं, तो अपने पास में जो ग्रे लेवल्स होते हैं वो कितने होते हैं, 256 ग्रे लेवल्स आपके पास में होते हैं। किसमें होते हैं, इन हिस्टोग्राम। आप हिस्टोग्राम की बात अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, what is the histogram. Horizontal axis span spans from 0 to 256, 0 to 256 आपके टोटल नंबर ऑफ कितने हो गए, 256 आपके क्या हो गए, ग्रे लेवल्स हो गए। 256 आपके टोटल हो गए 0 to 255। And the vertical axis depends on the number of pixels in the image. Basically कि जितने नंबर ऑफ पिक्सल्स आपके इमेज में उस पर आपका डिपेंड करेगा। अब बात करते हैं कैसे अपन particular grey level transformation perform करते हैं। बेसिकली Gray Level transformation क्या है कि आपको मैप करना है, एक जो इनपुट आपकी इमेज है आपको इसको मैप करना है, किसके ऊपर मैप करना है कि पर्टिकुलर मेरे पास में कोई भी एक इनपुट इमेज है जिसकी वैल्यू मेरे पास में आर है, उसको मैंने किस पे करना है, आउटपुट इमेज है उसको एस पे। तो बेसिकली क्या करना है मुझे, उसका कॉन्ट्रास्ट को मेरे को इंक्रीज करना है या डिक्रीज करना है, या फिर किसको करना है मुझे उसको पर्टिकुलर इमेज को थ्रेश होल्डिंग करनी है उसकी, और क्या करना है एक नई इमेज उसकी क्रिएट करनी है पर्टिकुलर। और वो कैसे होगी, इसकी जो नेबरहुड्स अपन ने अभी बात की है कि नेबरहुड्स का जो कॉन्ट्रास्ट होगा या फिर उसकी थ्रेश होल्डिंग होगी उसको यूज करके क्या करना है उसको अपने को कन्वर्ट करना है। अगर इसके मैं फॉर्मूले की बात करता हूँ, इन्हांसमेंट टेक्निक की बात करता हूँ किसमें, Gray Level transformation में। तो जब अपन Gray Level transformation की बात करते हैं तो इसमें आपका एस is equal to क्या होता है, एस क्या है बेसिकली आपका, यहाँ पे अपन अगर एस की बात कर रहे हैं पर्टिकुलर एस की, तो आपका एस की, एस क्या कर रहा है, किसी पॉइंट का ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं तो पर्टिकुलर इनहेंस करना है, उसका कॉन्ट्रास्ट लेवल कम या ज्यादा करते हैं पर्टिकुलर अपन, तो आपके पास में, आपके पास में क्या करना है, आपको इंक्रीज करना है, आपका कॉन्ट्रास्ट लेवल को कम करना है या डिक्रीज करना है या फिर इंक्रीज करना है। तो आपके पर्टिकुलर में अगर फाइंड आउट करना है मुझे S is equal to T multiply by R, आपका क्या है एक फंक्शन है where T is the transformation है, R is the value of pixel है आपकी पर्टिकुलर आर क्या है आपके पास में, कोई भी पिक्सल की वैल्यू है। अब पिक्सल्स की वैल्यू यहाँ पे क्या हो गई आपकी इमेज होगी पर्टिकुलर, आपका पिक्सल भी क्या है एक, एक इमेज, आपका पर्टिकुलर पिक्सल भी क्या होगा आपकी एक इमेज होगी।
Value of pixel S is the pixel value before the after processing. और एस क्या है आपके पास में, S is the pixel value before and after processing. आपकी पहले की वैल्यू क्या है और बाद की वैल्यू क्या है। तो आर is equal to क्या हो गया अपने पास में कि अपने बात की थी आर क्या है अपने पास में, जब अपन ट्रांसफॉर्मेशन परफॉर्म नहीं कर रहे थे उससे पहले की जो पर्टिकुलर आपके पास में वैल्यूज होगी किसी भी इमेज में, जो अभी अपन ने लास्ट में बात की थी मेरे पास में पर्टिकुलर कोई भी ये वाला पिक्सल्स है, ये पिक्सल्स कौन सा है मेरे पास में, कोई भी एक इमेज है उसमें पर्टिकुलर पिक्सल मेरे पास में एफ मेरे पास में एक इमेज है, उसकी वैल्यू क्या है मेरे पास में एक्स एंड वाई है। अब जब तक मैं इसको उसके ऊपर कोई ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करूंगा तब तक तो ये वैल्यू सेम रहेगी, जैसे ही मैं ट्रांसफॉर्मेशन यूज करूंगा इसके ऊपर तो वैल्यू क्या हो जाएगी, ये चेंज हो जाएगी मेरी, किस में हो जाएगी, G is equal to X of Y आपका ये एक ट्रांसफॉर्मेशन आपका फंक्शन आपका जनरेट हो जाएगा पर्टिकुलर। ये क्या है आपकी इनहेंसमेंट टेक्निक है, किसमें आपके Gray Level transformation में, और gray level transformation is important to your exam point of view. अभी तक अपन ने बात की कि पर्टिकुलर मेरे पास में ये कोई भी एक क्या है मेरे पास में, ये क्या था मेरे पास में टी ऑफ आर क्या था बेसिकली, अपन ने टी ऑफ आर की बात की थी, ये क्या था आपके पास में इनपुट इमेज थी आपके पास में, आर क्या है आपकी इनपुट इमेज है, और ये इसके बाद में ये किस में कन्वर्ट हो रही है आपके पास में, आपका एस क्या था आपके पास में एक आउटपुट इमेज थी, जैसे ही अब अपन उसके पास में आर तो अपने पास में इनपुट इमेज है, टी जैसे ही अपन ने उसके ऊपर क्या परफॉर्म किया एक ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन उसने परफॉर्म किया, उसके बाद में अपने को एस आपका क्या होगा जनरेट होगा आपका। मैंने यहाँ पे क्या किया अपने पास में, यहाँ पे मेरे पास में इस साइड क्या है मेरे पास में डार्क फेस है, यहाँ पे कौन सा है मेरे पास में लाइट, यहाँ पे ब्राइटनेस है, यहाँ पे क्या है आपके डार्कनेस है। तो इस कंडीशन में पर्टिकुलर मेरे पास में कोई भी इमेज है उसको क्या कर दिया मैंने, उसको कॉन्ट्रास्ट उसका इंक्रीज कर दिया। तो उस कंडीशन में ये तो क्या हो गई, लाइट से डार्क में आपके लाइट आपकी डार्क से किस में कन्वर्ट हो गई, आपकी लाइट में कन्वर्ट हो गई। तो ये तो किसका हो गया, कंट्रास्ट का हो गया। और यहाँ पे क्या हो रहा है बेसिकली इसमें आपका थ्रेशोल्ड अगर मैंने क्या कर दिया उसका चेंज कर दिया थ्रेशोल्ड। अब ये चेंज किसके अकॉर्डिंग करते हैं, अपन बात की थी नेबरहुड अपने पिक्सल्स के अकॉर्डिंग क्या करते हैं अपना थ्रेशोल्ड में चेंजेस करते, अब चेंजेस करते हैं बेसिकली। अब ये अपने पास में क्या है, एक इन, आपके पास में इनपुट इंटेंसिटी लेवल है और आपके पास में आउटपुट इंटेंसिटी लेवल है बेसिकली। मैं अपन बात करते हैं कि अपने पास में क्या हो गया, अपने पास में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपके ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन के अपन टाइप्स की बात करेंगे तो उसके लिए अपन किसकी बात कर रहे हैं पर्टिकुलर, ये अपने पास में एक, एक कंबाइन आपका क्या है आपका पर्टिकुलर मेरे पास में एक बेसिक इंटेंसिटी ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन है। वहाँ पे आपके क्या हो रहा है बेसिकली, यहाँ से जीरो से ये मेरा आइडेंटिटी आइडेंटिटी है पर्टिकुलर। उसके बाद में अगर मैं क्या कर रहा हूँ वहाँ पे आपका लॉग या नेगेटिव की तरफ में जा रहा हूं तो या तो यहाँ तो आपका माइनस फंक्शन में आपका वर्क कर रहा है और यहाँ पे किस में कर रहा है आपका इनवर्स लॉग में आपका वर्क कर रहा है। तो यहाँ तो आपकी क्या हो रही है आपके पास में पर्टिकुलर जो इंटेंसिटी है, यहाँ तो आपकी जो आपकी पर्टिकुलर जो आपकी ब्राइटनेस है वो किस में जा रही है आपकी आपकी डिक्रीज हो रही है, बट इस टाइप में आपका जो कॉन्ट्रास्ट है या फिर ब्राइटनेस है वो क्या हो रही है इस साइड में आपकी इंक्रीज हो रही है बेसिकली। तो अपन बात करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Gray Level transformation के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं। अब वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स आपके कौन कौन से होते हैं, किसमें आपके Gray Level transformation में। तो सबसे पहले जिसकी बात करेंगे वो कौन सा है आपका, आपका लीनियर और image negative to identity transformation, आपका Linear Transformation जिसको बोलते हैं, या फिर क्या बोलते हैं इसको आपका इमेज नेगेटिव और आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन भी अपन क्या करते हैं इसको बोल सकते हैं बेसिकली आपका। अगर अपन इसकी बात करते हैं Linear Transformation आपका कैसे परफॉर्म होता है, the linear transformation include identity transformation and negative transformation and entity information transformation. Each value of the image is directly mapped to the each other value of the output image. Identity transformation में क्या करते हैं, जितने भी नंबर ऑफ वैल्यूज हैं आपकी उसके साथ में क्या कर रहे हैं, प्रत्येक वैल्यू को आप ईच वैल्यू को क्या कर रहे हो उसके साथ में मैप कर रहे हो, उसके साथ में अपन मैप कर रहे हैं ईच वैल्यू को इनपुट और आउटपुट इमेज की। नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है basically is a opposite of identity transformation. Here each value of the input image is subtracted from L minus 1. L क्या है यहाँ पे आपके पास में, L is the आपके पास में अपन ने नंबर ऑफ सेट्स की बात की थी minus one, and then it is the mapped on to the output image. अब उसका जो सेम इमेज को अपन क्या नहीं कर रहे हैं वहां पे अपन उसको मैप नहीं कर रहे हैं, किसमें से मैप कर रहे हैं अपन L minus one में से क्या कर रहे हैं अपन मैप कर रहे हैं किसमें आपके नेगेटिव में। तो आपके पास में अगर इनकेस में मेरे पास में कोई भी इमेज है वो व्हाइट है, जब मैं उसका नेगेटिव करूंगा तो वो किसमें हो जाएगी आपकी ब्लैक में होगी। अगर मेरे पास में पर्टिकुलर इमेज में क्या है ब्लैक है, तो जब उसका क्या करूंगा मैं नेगेटिव करूंगा तो वो किसमें हो जाएगी आपकी व्हाइट में हो जाएगी। ये सिंपल वे में किसका आपका नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन का। अब मेरे पास में कोई भी एक आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन है, तो ये मेरे पास में क्या हो गया एक आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन कैसे आपका वर्क कर रहा है कि मेरे पास में कोई भी पर्टिकुलर मेरे पास में ये वाला कोई भी पॉइंट है, मेरे पास में ये वाली एक इमेज है, ये पहले जो मेरे पास में इमेज थी उसकी वैल्यू और उसके बाद में मैं मैप करूंगा किसको, जो ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन था उसके बाद में क्या करूंगा पर्टिकुलर वैल्यू को मैं मैप करूंगा और उसके बाद में क्या करूंगा एक मैं पर्टिकुलर आपका एक आइडेंटिटी आपकी फुलफिल होगी। अब नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है आपके नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन में बेसिकली क्या होगा आपके पास में, मेरे पास में ये इनपुट इमेज थी, तो अगर मेरे पास में ये डार्क इमेज है तो क्या हो जाएगा इसका, ये आपकी ब्राइट हो जाएगी। मेरे पास में ये अगर मैं इसको बोलता हूँ मेरे पास में ये ब्लैक थी तो ये क्या हो गई यहाँ पे व्हाइट हो गई। अगर ये मेरे पास में क्या थी एक इनपुट इमेज है, अगर ये वाली मेरे पास में इनपुट इमेज है, अगर इस पर मैं नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन फॉलो परफॉर्म करता हूँ तो ये कैसी हो जाएगी मेरे पास में यहाँ पे ये ब्लैक आपकी कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये क्या है आपका, it is the linear transformation. अब next one is the logarithm log transformation. आपका बेसिकली क्या होता है, जो Log Transformation होता है इसको आप क्या बोल सकते हो, log and inverse log transformation भी अपन इसको बोलते हैं। Basically logo log transformation is divided into two types, log transformation and inverse log transformation. अब फॉर्मूले की बात करते हैं कि the formula for the Log transformation S is equal to क्या होगा आपके पास में, C log R plus one. आपके पास में सी क्या है यहाँ पे, एक कांस्टेंट वैल्यू होगी आपके पास में, आपके पास में लॉग आर क्या होगा, आर क्या आपकी कोई भी इनपुट आपकी इमेज है। अब यहाँ पे अपन ने प्लस वन क्यों यूज किया है, प्लस वन यूज इसलिए किया है इनकेस अगर मेरे पास में यहाँ पे are is equal to क्या हो गया मेरे पास में, अगर मैं यहाँ पे वन यूज नहीं करूंगा तो are is equal to अगर मेरे पास में जीरो है तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, आपकी लॉग की वैल्यू या तो जीरो हो जाएगी या फिर कहाँ पे चली जाएगी, आपकी इनफाइनाइट में चली जाएगी। तो उस कंडीशन में हम यहाँ फॉर्मूले में किसका यूज करते हैं, आर प्लस वन का यूज करते हैं। Here S and R the pixel values of the input and output images and C is the constant. In the formula we can see that 1 is added to each pixel value. This is because if pixel intensity is 0 in the image then log 0 is infinite, so to have minimum value 1 is added. जो मैंने अभी ये बताया कि 1 क्यों ऐड कर रहे हैं पर्टिकुलर फॉर्मूला में अपन, क्योंकि जो वैल्यू log 0 की वैल्यू होगी आई वो इनफाइनाइट में चली जाएगी, तो इसके लिए किसका यूज कर रहे हैं, प्लस वन का यूज कर रहे हैं। जो भी आपके पास में इनपुट इमेज होगी, जो भी इनपुट इमेज का पिक्सल होगा उसमें क्या करना है अपने को, Log Transformation में आपको 1 ऐड करना है। When log transformation is done, dark pixel is extended and compared to higher value pixel. In log transformation higher pixel are compresses. Basically अपने पास में क्या होगा, पर्टिकुलर मेरे पास में जो भी मेरे पास में एक हायर वैल्यू का पिक्सल्स होगा वो किस में हो जाएगा आपका कन्वर्ट हो जाएगा इनवर्स लॉग। और ये क्या हो गया मेरे पास में, ये तो क्या हो गया मेरे पास में, मेरे पास में ये कोई भी इमेज थी, अब इमेज में इनवर्स लॉग में तो क्या हो जाएगा, उसका जो भी डार्क पिक्सल्स है वो आपको विजिबल होंगे, और मेरे पास में लॉग में क्या हो जाएगा मेरे पास में, उसमें जो भी आपके ब्राइटनेस है या फिर व्हाइट पिक्सल्स है आपसे वो आपको विजिबल होगा, पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम आपको विजिबल होगा किसमें, आपके Log Transformation में। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं अपने पास में Log Transformation के बाद में आपके पास में आता है power law transformation. Power law transformation is the last, और इसको अपन क्या बोलते हैं, nth power and nth root transformation भी क्या कर सकते हैं अपन इसको बोल सकते हैं बेसिकली। अब इसमें बेसिकली क्या होता है कि अपने पास में पावर ट्रांसफॉर्मेशन में अपने पास में जो इसका फॉर्मूला होता है वो क्या होता है बेसिकली इसका, तो S is equal to C R, R की पावर आपका गामा है। गामा क्या है बेसिकली, यहाँ पे आपका वेरिएबल सेट ऑफ पॉइंट है basically. Power law transformation is two type of transformation, nth power transformation and nth root transformation. आपका जो फॉर्मूले की बात की, हेयर गामा, ये आपका गामा है, by which this transformation known as the gamma transformation. तो अपना जो Power law transformation है उसको किसके नाम से भी जानते हैं बेसिकली अपन गामा ट्रांसफॉर्मेशन के नाम से भी जानते हैं। All display devices have their own gamma correction that Is why images are displayed at different intensities. This transformation are used to enhancing images. Image को इनहेंस करने के लिए किसका यूज करते हैं? Power law transformation का अपन यूज करते हैं। अगर पर्टिकुलर मैं बात कर सकता हूं तो अगर आपकी गामा की वैल्यू क्या हो रही है, अगर चेंज करते हैं इमेज का कॉन्ट्रास्ट लेवल क्या होगा, जैसे अपन की गामा की गामा की वैल्यू अपन चेंज करेंगे तो आपके पास में क्या होगा, पर्टिकुलर जो कॉन्ट्रास्ट लेवल है इमेज का वो या तो इंक्रीज होगा या फिर क्या होगा आपका डिक्रीज होगा। अगर मैं यहाँ पे कंडीशन आपको फाइंड आउट करके बताऊं इसके, तो अगर मैं क्या होगा गामा की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी तो उस कंडीशन में आपका एंथ पावर क्या हो जाएगी, वो रिड्यूस होगी आपके पास में, जो पिक्सल्स की वैल्यू होगी वो कम होती जा रही है पर्टिकुलर, तो कॉन्ट्रास्ट लेवल भी क्या होगा आपके पास में यहाँ पे रिड्यूस होगा। और इनकेस अगर गामा की वैल्यू क्या होगी आपकी लेस देन वन होगी तो उस कंडीशन में आपका कंट्रास्ट लेवल क्या होगा आपका इंक्रीज होगा। तो अगर गामा की वैल्यू आपकी क्या हो रही है आपकी डिक्रीज हो रही है, क्या हो रही है आपकी गामा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन है तो आपका कंट्रास्ट लेवल क्या होगा आपका रिड्यूस होगा। गामा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन है आपकी, लेस देन है आपकी किससे, वन से, तो उस कंडीशन में आपकी इमेज है उसका जो कंट्रास्ट लेवल होगा वो क्या हो जाएगा बेसिकली उसका कंट्रास्ट लेवल आपका इंक्रीज होगा। अब ये यहाँ पे एक पर्टिकुलर आपका डायग्राम है, अगर क्या हो रहा है यहाँ पे ये गामा की वैल्यू यहाँ पे क्या हो रहा है, गामा इज इक्वल टू क्या है आपका यहाँ पे वन है आपका। अगर इसके बाद में वन से क्या हो रही है, अगर ये अगर आपकी क्या हो रही है पर्टिकुलर अगर इमेज की वैल्यू अगर गामा की वैल्यू आप इंक्रीज कर रहे हो ग्रेटर देन वन है आपकी वैल्यू, तो ये कंट्रास्ट लेवल क्या होता जाएगा आपका डिक्रीज होगा। इनकेस अगर गामा की वैल्यू वन से क्या है आपकी लेस देन है तो उस कंडीशन में आपकी पर्टिकुलर जो इमेज है उसका कॉन्ट्रास्ट लेवल क्या होता जाएगा आपका इंक्रीज होता जाएगा। आपकी इमेज क्या होगी, आपकी जो कंट्रास्ट लेवल है बेसिकली वो क्या होगी आपकी जो ब्राइटनेस है इमेज की वो इंक्रीज होती जाएगी। किसमें आपका Power law transformation में।